जो आपका असिस्टेंट लोको पायलट है, ALP है, उसके SYLLABUS के बारे में बात करेंगे। SYLLABUS एंड उसका PAPER PATTER किस तरह से होता है, कौन-कौन से आपके एग्जाम होंगे, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखेंगे यहाँ पर सब कुछ दे रखा है। जो आपकी RECRUITMENT PROCESS है वो क्या है, इसमें क्या होगा आपका, सबसे पहले आपका सीबीटी फर्स्ट होगा। क्या होगा इसमें, सीबीटी वन, ठीक है, सीबीटी वन होगा, सीबीटी वन होगा। इसके बाद आपका क्या होगा, सीबीटी टू होगा। ध्यान रखिएगा प्रोसेस क्या है, किस तरह से आपके जो एग्जाम पैटर्न है वो होगा। तो RECRUITMENT जो प्रोसेस है उसमें सबसे पहले क्या होगा, जो आपका फर्स्ट है, फर्स्ट पेपर है, मतलब सीबीटी फर्स्ट, ठीक है, सीबीटी वन होगा। फिर इसके बाद आपका सीबीटी टू होगा। फिर फिर इसके बाद आपका सीबीएटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, ये आपका जो साइकोमेट्री होता है ना, साइकोमेट्री, तो साइकोमेट्री वाला ही है। फिर इसके बाद आपका क्या होगा, डीवी होगा। फिर इसके बाद आपका क्या होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो हम लोग इसमें SYLLABUS के बारे, बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे, SYLLABUS के बारे में। तो देखेंगे सबसे पहले SYLLABUS किसका, सीबीटी वन का। तो जो आपका सीबीटी वन है उसमें क्या होगा कि जो टोटल आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, देखिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे वो होंगे आपके 75। कितने होंगे, 75। इसको थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ, देखिएगा इसको छोटा करता हूँ, ठीक है। अब देखिए तो जो आपका सीबीटी वन होगा, सीबीटी वन में आपके जो क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चंस कितने होंगे, 75 होंगे। हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा। हर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, वन मार्क्स का होगा, ठीक है। एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा। इसके बाद जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो कितनी होगी, one upon third, one by third, ठीक है, वन अपॉन थ्री की नेगेटिव मार्किंग होगी। इसके बाद क्या होगा, देखिए यहाँ पर जो minimum passing percentage for eligibility ये दे रखा है कि 40% आपका क्या होना चाहिए, ईडब्ल्यूएस या फिर जनरल के लिए आना चाहिए। एंड इसके बाद 30% किसका होना चाहिए, किसके लिए होना चाहिए, ओबीसी के लिए, एंड एससी के लिए 30% एंड एसटी के लिए 25%। ये जो यहाँ पर क्राइटेरिया दे रखा है, परसेंटेज दे रखा है कि इतना आना चाहिए, जो रियलिटी ऐसा तो होता नहीं है कि 40% नंबर आ गए आप पास हो गए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपटीशन होता है, बहुत सारे लड़कों ने अप्लाई किया होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है, इस पर आप बिल्कुल फोकस मत करिएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि 75 क्वेश्चंस आते हैं। 75 क्वेश्चन किस किस के रहेंगे, आपके मैथ्स है, रीजनिंग है, उसका SYLLABUS मैं दिखाता हूँ। देखिए किस किस के रहेंगे। सबसे पहले बात करेंगे मैथ्स की, इसको थोड़ा मैं ऊपर करता हूँ, ठीक है। किसकी बात करेंगे, मैथ की। तो मैथ्स में आपका मैथ्स का SYLLABUS ये है, पूरा जो आपका SYLLABUS है 75 नंबर का, ठीक है, 75 टोटल क्वेश्चन रहेंगे। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, और अगर गलत करेंगे तो नेगेटिव मार्किंग क्या है उसकी, one upon third, one by third, one third क्या है, नेगेटिव मार्किंग, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग। हर एक क्वेश्चन कितने नंबर का रहेगा, एक नंबर का रहेगा। क्या क्या आएगा देखिए, मैथ्स आएगी आपकी, जनरल जो आपकी एबिलिटी है, मीन्स आप रीजनिंग, ठीक है, जिसको आप रीजनिंग बोलते हैं, रीजनिंग आएगी, एंड इसके बाद जनरल साइंस आएगी एंड जनरल अवेयरनेस। तो मैथ्स की बात करेंगे, नंबर सिस्टम बेसिक है, ठीक है, नंबर सिस्टम सब में ही आता है। बोर्ड मास हो गया आपका, डेसिमल हो गया, फ्रैक्शन है आपका, एलसीएम है, एचसीएफ है, रेशियो प्रपोर्शन हो गया, परसेंटेज हो गया, मेंसुरेशन हो गया, टाइम वर्क है, टाइम डिस्टेंस है, एंड सिंपलेस्ट जो आपका सिंपल कंपाउंड है, है ना, सिंपल है और कंपाउंड इंटरेस्ट है वो आएगा आपका, प्रॉफिट लॉस आएगा, एल्जेब्रा है, ज्योमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री है, एलिमेंट्री आपकी स्टैटिक्स है, स्क्वायर रूट्स हैं, एज, कैलेंडर और आपका क्लॉक है, पाइप, पिस्टन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये सब आपका कितना सारा SYLLABUS है, एक्सेट्रा है मतलब कुछ भी आ सकता है, ठीक है, और चीज़ें आ सकती हैं। इसके बाद देखेंगे कि जनरल एबिलिटी, जनरल एबिलिटी में आपका क्या है, जैसे एनालॉगीज है, अल्फ़ाबेटिकल टेस्ट है, और जो आपकी नंबर सीरीज है, कोडिंग डिकोडिंग है। इसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं, रिलेशनशिप्स हैं, आपकी सिलोजिज्म है एंड जम्बलिंग है, वेन डायग्राम है, डाटा इंटरप्रिटेशन है एंड आपकी सफिशिएंसी है, ठीक है। इसके बाद कंक्लूजन एंड डिसीजन मेकिंग। देखिए ये जो SYLLABUS है एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। लड़के क्या करते हैं, पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे ही एग्जाम आया, कोचिंग वगैरह ज्वाइन कर ली, इधर भाग रहे हैं उधर भाग रहे हैं, अपना पढ़ना स्टार्ट कर दिया, लेकिन SYLLABUS कोई पढ़ता नहीं है, ठीक है। कोई SYLLABUS नहीं पढ़ता कि SYLLABUS है क्या, एक्चुअल में SYLLABUS क्या है। SYLLABUS से बाहर थोड़ी एग्जाम आता है। कोई भी पेपर आप कोई भी उठा के देख लीजिए, जो SYLLABUS है अगर SYLLABUS से बाहर आ गया तो आप क्या कर सकते हैं, कोर्ट जा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन SYLLABUS तो देखिए कम से कम। तो सबसे पहले क्या होता है, आपको SYLLABUS देखना होता है। मैंने जो ALP है 2018 में जो वैकेंसी आई थी, 19 में इसका डीवी वगैरह डीवी हुआ था, तो मैंने डीवी दिया है। मैंने सारे के सारे C B T one, C B T two, C B T two में आपके दो पार्ट्स होते हैं, ए और मतलब एक आपका जो ट्रेड वाला होता है, दूसरा आपका मैथ साइंस, ये सब कुछ आता है, ठीक है। इसके बाद साइकोमेट्री होता है, फिर आपका डीवी होता है। तो सब कुछ मैंने क्वालिफाई किया है, सारे एग्जाम मैंने पास किए हैं। साइकोमेट्री दिया था, नहीं साइकोमेट्री भी पास किया है। साइकोमेट्री के लिए मैं तीन दिन पढ़ा था, समझ लीजिए, सिर्फ ओनली थ्री डेज। फिर इसके बाद डीवी हुआ मेरा, गोरखपुर जोन से मैंने भरा था, ठीक है। उसके बारे में आगे डिस्कस करूँगा आपसे। तो जितना मुझे एक्सपीरियंस है तो थोड़ा सा आप फ़ायदा उठाइएगा उसका। तो सबसे पहले SYLLABUS पढ़िएगा, SYLLABUS है क्या उसे प्रॉपर तरीके से समझिएगा, किसी एक पेपर में नोट कर लीजिएगा और एक एक लाइन लाइन बाय लाइन करके पढ़ते चले जाइएगा। पूरा आपको अच्छे से पढ़ना है तभी आपका सिलेक्शन होगा, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो देखिए बात करेंगे इसके बाद <clears throat> सिमिलरिटीज़ है एंड आपकी जो डिफरेंसेस हैं एंड एनालिटिकल जो रीजनिंग है, इसके बाद आपका जो क्लासिफिकेशन है, डायरेक्शन है, स्टेटमेंट आर्गूमेंट्स हैं और आपका अजम्पशंस, ये सारा आपका SYLLABUS है इसका रीजनिंग का। जनरल जो आपकी एबिलिटी है या फिर आपकी जो मेंटल एबिलिटी है उसका SYLLABUS है, और मैथमेटिक्स का SYLLABUS मैंने आपको बता दिया। इसके बाद बात करेंगे जनरल साइंस, मीन्स आपकी <coughs> जनरल साइंस में क्या होगा, आपका फिजिक्स केमिस्ट्री जो आपकी बायो है मीन्स लाइफ साइंस है, वो आपके टेंथ लेवल तक की आएगी, ठीक है। तो टेंथ स्टैंडर्ड की आप पढ़ लीजिएगा, किसी कोई भी एनसीईआरटी बुक से पढ़ लीजिएगा, उसमें आपका काम हो जाएगा। इसके बाद जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस में आपके करंट अफेयर तो आपको डेली पढ़ना है। इसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी, स्पोर्ट्स है, कल्चर है एंड पर्सनालिटीज, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिक्स है and other subject of importance. तो अदर सब्जेक्ट मतलब क्या है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, सब कुछ आएगा इसमें, ठीक है। तो सब कुछ जनरल अवेयरनेस में आपको क्या करना है, सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। रीजनिंग भी हो गई है, सॉरी आपकी करंट अफेयर भी हो गई है, पॉलिटिकल साइंस भी हो गई है एंड आपकी हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। और जनरल साइंस में क्या आ जाएगा आपका, मैथ साइंस, सॉरी जनरल साइंस में क्या आ जाएगा आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, ठीक है, ये हो गया। अब देखिएगा इसके बाद बात करेंगे सीबीटी टू। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये था आपका सीबीटी वन, इसमें आप पास करेंगे। सीबीटी टू के लिए कितने लड़के होंगे, जितनी आपकी वैकेंसी उसका फिफ्टीन टाइम्स, कितना टाइम्स, फिफ्टीन टाइम्स। ये जो आपकी वैकेंसी दे रखी है वो आपकी इंक्रीज हो सकती है, डिक्रीज हो सकती है, कम ज़्यादा कुछ भी हो सकती है, जैसा कि हर एग्जाम के लिए बोला जाता है, नोटिफिकेशन दे रखा होता है, कम ज़्यादा हो सकती है। <coughs> तो कितनी होगी देखिएगा, ये जो है आपका फिफ्टीन टाइम्स जो सीबीटी टू है उसके लिए सिलेक्ट होंगे, कितने, फिफ्टीन टाइम्स, ठीक है। सीबीटी वन आप जब पास करेंगे तो जो पास करेगा वो, वो वैकेंसी क्या होगा, फिफ्टीन टाइम्स होगा, है ना, पंद्रह गुना, फिफ्टीन टाइम्स, ध्यान रखिएगा पंद्रह गुना ओनली, ठीक। अब सीबीटी टू में क्या होगा, सीबीटी टू का जो सिलेबस उसको देख लीजिएगा, ये टू पार्ट्स में डिवाइड है, दो पार्ट्स होंगे, part A and part B. Part A में क्या होगा कि 90 मिनट्स मिलेंगे, 100 क्वेश्चन रहेंगे। 100 क्वेश्चन किसके रहेंगे, मैथ वाला जो आपकी रीजनिंग है एंड आपकी बेसिक साइंस है, इसका सिलेबस दे रखा है। देखिए पूरा मैं सिलेबस आपको बता दूँ पहले। तो सीबीटी जो आपका टू है, सीबीटी टू का क्या रहेगा, दो पार्ट्स में डिवाइड रहेगा। जो आपका सीबीटी टू है टू पार्ट्स में डिवाइड रहेगा। इसमें क्या आपका रहेगा, part A and part B. तो पार्ट ए में हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और पार्ट बी में कितने रहेंगे, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन रहेंगे। टाइम दे रखा है सिक्सटी मिनट इसमें रहेंगे और नाइन्टी मिनट इसमें रहेंगे। ये वाला आपका क्या है, क्वालिफाइंग नेचर का है। क्वालिफाइंग नेचर कितने नंबर आने चाहिए, थर्टी फाइव नंबर आने चाहिए, सॉरी थर्टी फाइव नहीं, थर्टी फाइव परसेंट, ध्यान रखिएगा। तो थर्टी फाइव परसेंट इसमें कंपलसरी है। ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है। अगर जब इसको आप पास करेंगे तभी आपकी जो कॉपी चेक है, मतलब जो आपकी आ, बोल सकते हैं जो आपकी ओ एम आर है तभी चेक होगी, ठीक है। O M R in the sense जो आप पेपर देंगे ना, सी बी टी जो कंप्यूटर पर आप टेस्ट देंगे तभी आपकी वो चेक होगी। तो ध्यान रखिएगा जो आपका पार्ट बी है उसमें जब आप पास करेंगे थर्टी फाइव परसेंट आपके मार्क्स आएंगे तभी आपकी क्या होगी, जो पार्ट ए है वो आपका चेक होगा, ठीक है। अगर आप इसमें फेल हो जाते हैं तो आप यहाँ से फाइट से बाहर हो जाएंगे, ठीक, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो आपका ये जो पार्ट है, पार्ट बी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पार्ट बी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारी आ, <coughs> हर इंजीनियरिंग जैसे कि मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल्स हो गया, है ना, और जो आपकी आ, जितने भी आपके पार्ट हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग हो गया, सबके लिए अलग अलग उसकी ट्रेड दे रखी है, तो उसको आपको पर्टिकुलर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। उसके बारे में आपको बताऊंगा अलग से, देखिएगा। तो ये बात करेंगे सबसे पहले पार्ट ए। तो पार्ट जो ए है, पार्ट ए की बात करेंगे तो पार्ट ए में क्या है, देखिएगा पार्ट ए में क्या है, नंबर सिस्टम, वही सेम सिलेबस, ठीक है। नंबर सिस्टम हो गया, बोर्ड मास हो गया, decimal fraction and LCM HCF, ratio proportion, percentage, mensuration, time work, time distance and compound interest, profit loss, algebra, trigonometry, ठीक है, एलिमेंट्री जो एलिमेंट्री आपकी स्टैटिक्स हो गई है, स्क्वायर रूट्स हो गए, ये सब आपका सिलेबस क्या ऊपर वाला ही है, <coughs> ठीक है। इसके बाद general intelligence and reasoning, reasoning में क्या, वही देखो नंबर सीरीज हो गया, coding decoding and jumbling, Venn diagram, ठीक है, सारा सिलेबस ऊपर वाला तो सेम है। मीन्स क्या है, पहले फर्स्ट के लिए जो सीबीटी वन है उसके लिए आप पढ़ेंगे तो मैथ और जो आपकी रीजनिंग उसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी, एंड बेसिक साइंस आपकी जो रहेगी इंजीनियरिंग वगैरह, ठीक है। बेसिक साइंस में क्या रहेगा, देखिए इसमें आपका जो बोर्ड टॉपिक्स हैं covered under the cell engineering drawing, तो आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ना पड़ेगा। इंजीनियरिंग ड्राइंग में मतलब प्रोजेक्शन है, व्यू है, एंड आपकी ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, लाइन है, एंड आपके ज्योमेट्रिकल फिगर्स हैं, सिंबल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ये आपकी यूनिट वगैरह हैं, एंड आपका मेजरमेंट है, मास वेट है, डेंसिटी है, वर्क पावर, ये सब आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला पार्ट है आपका इस वाले में, ठीक है, क्योंकि आपकी मेरिट इसी से बनेगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मेरिट आपकी क्या बनेगी, इसी से बनेगी। थर्टी फाइव परसेंट आपके मार्क्स जरूर आने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसका सिलेबस जो वेरियस ट्रेड है, हर ट्रेड का सिलेबस इसको मैं अपलोड करवा दूंगा, ठीक है, आपको दिखा दूंगा। इसका सिलेबस नहीं तो आपकी इस जो साइट है इस पर आप देखिएगा, वेबसाइट इस पर आपको मिल जाएगा, ठीक है, वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हो, साफ कर दूँ, ठीक है, ये ये जो वेबसाइट है इस पर आप क्या कर सकते हैं, ट्रेड का सिलेबस देख सकते हैं, ठीक है, तो ट्रेड वाला सिलेबस यहाँ पे आपको मिल जाएगा। <coughs> तो ये तो हो गया सीबीटी, जो सीबीटी टू है उसका सिलेबस हो गया पूरा पार्ट ए के लिए एंड पार्ट बी के लिए, ठीक। अब देखिएगा, अब इसमें थोड़ा सा और देख लेंगे हम लोग क्या क्या दे रखा है। यहाँ पर जो ट्रेड है, ट्रेड के बारे में बात करेंगे। ट्रेड में क्या क्या दे रखा है, देखिए ट्रेड में आपका क्या दे रखा है, जो आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है एंड, ठीक है, इलेक्ट्रिकल आपकी क्या इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो गया, एंड आपकी वेरियस जो स्ट्रीम है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, उसमें क्या है, इलेक्ट्रीशियन हो गया, ठीक है, ये ट्रेड की बात कर रहे हैं। इसमें से क्या होता है, देखिए ध्यान समझिएगा, इसमें क्या होता है कि जो आपकी ट्रेड है, ठीक है, जो आपकी ट्रेड है, जैसे कि अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर से हैं, आपने क्या किया हुआ है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया हुआ है, डिप्लोमा है या फिर डिग्री है आपके पास, तो आप इसमें से कोई चूज कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स है, ठीक है, वायरमैन है, एंड आर्मेचर है, कॉइल विंडर है, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर, मैकेनिक्स, ये सब आप चूज कर सकते हैं। अगर आप मैकेनिकल से हैं, ये भी दे रखा है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से हैं, ठीक है, तो इसमें ये वाली ट्रेड आप क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। अगर आप मैकेनिकल से हैं, मैं मैकेनिकल से हूँ, ठीक है, ठीक है, तो मैकेनिकल से था, मैंने हीट इंजन चूज किया था। क्या किया था, हीट इंजन, मैंने हीट इंजन ट्रेड दी थी, ठीक। और आप मानेंगे नहीं, ठीक है, लेकिन मैं बता देता हूँ, जो सेवेंटी फाइव, जो सेवेंटी फाइव नंबर का होता है, ठीक है, सेवेंटी फाइव नंबर का जो आपका क्वालिफाइड ट्रेड वाला एग्जाम होगा, ठीक है, उसमें आपको थर्टी फाइव परसेंट कंपलसरी लेके आने पड़ेंगे, ठीक है, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। मेरे इसमें सिक्सटी नंबर आते नहीं इसके, लेकिन मुझे पता है कि सिक्सटी प्लस नंबर थे मेरे, क्योंकि बहुत आसान पेपर आया था, बहुत से लड़के इसमें फेल हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है। अगर आप मैकेनिकल से हुए तो थोड़ा सा मैं आपको गाइड कर दूंगा, ठीक है। हीट इंजन के बारे में मैं कोशिश करूँगा पढ़ाऊँ, क्योंकि हीट इंजन मेरा था। फिटर के बारे में हो सकता है थोड़ा बहुत पढ़ा दूँ, फिटर भी पढ़ा सकता हूँ, पढ़ाने को सब कुछ पढ़ा सकता हूँ इसमें, क्योंकि मैकेनिकल से मैंने बीटेक किया हुआ है तो एंड पढ़ाया भी है, सोम वगैरह पढ़ाया मैंने, जो गेट वाले बच्चों उनको पढ़ाया, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये तो हो गया इसके बारे में। <laughs> अब इसके बाद ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वगैरह है, तो इसमें आप mechanics, motor vehicle app, tractor mechanics and mechanic, diesel, heat engine, heat engine इसमें भी है, एंड रेफ्रिजरेशन, एयर कंडीशनर, मैकेनिक्स, ये भी आप इसमें चूज़ कर सकते हैं अगर आप ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से हैं, ठीक है। तो ये तो था इसके बारे में, और बाकी आप देख लीजिएगा। इसके बाद जब आप सब कुछ क्वालिफाई कर देंगे, मीन्स जो सी बी टी टू है वो क्वालिफाई कर देंगे, फिर आपका क्या होगा, जो आपका साइकोमेट्री टेस्ट होगा, सी बी ए टी, जो आपका साइकोमेट्री टेस्ट है वो होगा। साइकोमेट्री में क्या होता है, बैटरी आती है, क्या आती है, बैटरी, सॉरी <clears throat> इसमें क्या होता है, बैटरी टेस्ट होता है। और बैटरी टेस्ट के लिए आपको क्या करना पड़ा, हर बैटरी में आप पास होना चाहिए, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। बहुत स्पीड में क्वेश्चंस आते हैं, क्या आते हैं, बहुत स्पीड में क्वेश्चंस आते हैं और आपको उनको जल्दी जल्दी सॉल्व करना होता है। कोई मतलब सॉल्व क्या करना होता है, रीजनिंग। अब ऐसा होता है बहुत मतलब क्या है, देखना पड़ता है, विजुलाइजेशन करना पड़ता है। हाँ जल्दी जल्दी देख रहे हैं कि मान लो ऐसा फिगर बना हुआ है, ऐसा फिगर बना हुआ है, ये किसमें है, इसमें है या नहीं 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 है, ऐसा करके ऐसे ऑप्शन होते हैं। वो हर बैटरी अलग अलग होती है, ठीक है। जब आप ये सब क्वालिफाई कर देंगे तो बैटरी वाला टेस्ट के लिए मैं एक सीरीज जरूर बनाऊंगा, जिससे कि आप जितने जल्दी से जल्दी उसको पास कर सकें, ठीक है। तो बैटरी टेस्ट में क्या होता है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। और फिर जब आप साइकोमेट्री टेस्ट पास कर लेंगे, फिर आपका क्या होगा, फिर आपका डीबी के लिए बुलाया जाएगा। जब डीबी हो जाएगा तो डीबी के बाद सबसे लास्ट में आपका क्या होगा, मेडिकल होगा, ठीक है। मैंने जो मेरा मेडिकल हुआ था, ठीक है, मेरा मेडिकल हुआ था, मैंने आ, ऐसा हुआ था, गोरखपुर में मेरा डीबी हुआ, ठीक है। तो मुझे मिला बनारस, मुझे मेडिकल चेकअप मतलब मेडिकल के लिए, मेडिकल जो मेरा होना था बनारस में होना था। तो क्या होता है वहाँ पर एक्सचेंज हो जाते हैं, जैसे कोई बनारस जाना चाह रहा है, ठीक है, और मैं लखनऊ में रहता था उस टाइम, तो मैं लखनऊ में रहता था, मैं सोच रहा था लखनऊ में हो जाए मेरा। एक बनारस वाला था, बनारस वाला सोच रहा था आ, कि ऐसा होता है, जैसे एक मुझे बनारस मिल गया था, ठीक है, और एक लड़के को आ, मिल गया था लखनऊ। तो ऐसा हो जाता है कि आप चेंज करवा सकते हैं कि सर ये जाना चाह रहा है, जैसे मैं जाना चाह रहा था लखनऊ में, मुझे बनारस मिला था, वो जाना चाह रहा था बनारस, तो हमने आपस में चेंज कर लिया। मेरा मेडिकल हुआ था कहाँ पे, लखनऊ में, ठीक है, तो मैंने लखनऊ में मेडिकल दिया था अपना। तो ये तो हो गया इसके बारे में। अब देखेंगे इसके बाद फिर आपका जो डीबी होगा, डीबी के बाद आपका मेडिकल हो जाएगा। ये सब जो प्रोसेस थी, ठीक है, ये जो आपकी RECRUITMENT PROCESS है, इसके बारे में थोड़ा सा आप पढ़ते रहिएगा, क्योंकि इससे मोटिवेट होते रहेंगे कि हाँ कैसी प्रोसेस होती है RECRUITMENT PROCESS, और साथ में कौन-कौन से एग्जाम हमको पास करने पड़ेंगे तब जाके सिलेक्शन होगा। तो ये तो था इसके बारे में। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है, कोई डाउट होता है किसी भी टाइप का, तो आप कमेंट कर सकते हैं। Now this is the end of the video. Thank you for watching. Thank you for very much. Thank you very much.